ऑल राइट, बीरेन्द्र सिंह जी आ गए। भाई बीरेन्द्र जी, बिहार हमारा पड़ोसी राज्य है, जाहिर सी बात है कि वहाँ से जो भी हवा बहेगी उसका असर ओ पी सिंह पर भी पड़ेगा, उसका असर धर्मवीर जी पे भी पड़ेगा, I P Singh पे भी पड़ेगा और अशोक सिंह जी पे भी पड़ेगा। हमारे यहाँ UTTAR PRADESH की राजनीति में कोई बदलाव आप महसूस करते हैं अगर बिहार में कुछ चेंजेस होते हैं तो?
देखिए, बिहार की राजनीति का असर सीधा UTTAR PRADESH से पड़ेगा। पूरे UTTAR PRADESH की ब्यूरोक्रेसी में भी बिहार के अधिकारी हावी, एक तरह से कहा जाए यूपी की सरकार को बिहार के अधिकांश अधिकारी चलाते हैं, तो असर तो पड़ना है। लेकिन इनके ऊपर असर तब नहीं पड़ा जब ये दिल्ली हार गए, ये राजस्थान हार गए, ये छत्तीसगढ़ हार गए, ये झारखंड हार गए, अब ये मध्य प्रदेश में इन्होंने बाद में सरकार बनाई, अब ये आ गए हैं बिहार पे।
मध्य प्रदेश हार गए।
जो बीजेपी पूरे देश से कांग्रेस के सफाई की बात करती थी, वो जो देश के बीस राज्यों में अपनी सरकार होने का दावा करती थी, उसकी कितने राज्यों में सरकार बनी है, बची है, ये देख ले। अब बिहार के बाद बंगाल, बंगाल के बाद UTTAR PRADESH, आने वाले दो सालों में ये बड़े चुनाव हैं, तो बिहार का संदेश स्वाभाविक है बड़ा होगा। एक तरफ तेजस्वी यादव, एक तरफ पूरे देश की बीजेपी है,
हम्म
और तमाम सारे मुद्दों पर ये ये आलू, टमाटर और प्याज मार मार फेंका जा रहा है मंचों पर, और खा रहे हैं और बोले जा रहे हैं, है ना। ये तो नहीं, मैं बिहार के लोगों को बहुत सम्मान इसलिए UTTAR PRADESH में मिलता है, कोई ये महाराष्ट्र तो है नहीं।
वाह भाई वाह वीरेंद्र।
बीजेपी ने देवेंद्र फडणवीस को बिहार का चुनाव प्रभारी बनाया था, जहां यूपी और बिहार के लोगों को डंडे से पीटा जाता है और कहा जाता है कि ये लोग आके यहाँ गंदगी फैलाते हैं। वही फडणवीस कोरोना का शिकार हो गए, चुनाव से खैर वो बाहर हैं। पहले अब इन्होंने सब बैठे हैं ओ पी सिंह जी, ये बताएं कि वैक्सीन फ्री मिलेगी कि नहीं मिलेगी।
मिलेगी मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी।
केवल बिहारियों को?
और
बिहारियों को तो नंबर एक पर मिलेगी।
ओके,
जैसे एक लाख तीस हजार करोड़ भी मिल गए थे।
हाँ बीरेन्द्र जी कंप्लीट करें।
मुझे देखिए, आपको बताऊं कि दस लाख नौकरी का आप सवाल पूछ रहे थे, अभी मैंने देखा कि तेजस्वी ने कहा है जब ये दो करोड़ नौकरी दे सकते हैं तो वो दस लाख नहीं दे सकता है, हैं?
हम्म
अच्छा ब्रजेश जी, मैं तो खाली इन्हीं की बात याद दिला रहा हूँ, बाद में ये कह देंगे जुमला था, पंद्रह लाख रुपया जुमला था।
अरे बीजेपी से इतना क्यों नाराज है भाई वीरेंद्र जी?
अरे एक मिनट पूरे कर लेने दीजिए उनको।
नहीं, नाराजगी वाली बात नहीं है, क्योंकि आज ब्रजेश जी पूरे देश में एक बहुत बड़ा त्योहार करवा चौथ का मनाया जा रहा है।
करवा चौथ के बाद दिवाली आती है, लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं हम लोग।
नहीं, कई लोग यहाँ तनाव में बैठे हैं क्योंकि उनको जाना भी है ना।
हाँ, तो ये करवा चौथ में हमारे यहाँ महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र की दुआ मांगती हैं।
हम्म
तो लक्ष्मी जी का जो वाहन है वो उल्लू है। तो एक बार वो लक्ष्मी जी से बहुत नाराज हुआ और उसने कहा कि माता, आपकी पूरी दुनिया संसार पूजा करती है, मैं उल्लू हूँ, मेरी कोई पूजा नहीं करता। तो लक्ष्मी जी ने उसको आशीर्वाद दिया कि जाओ, आज से दिवाली के ठीक ग्यारह दिन पहले पूरे देश के सभी उल्लू पूजे जाएंगे और उस व्रत का नाम होगा करवा चौथ। तो तब से उल्लुओं की पूजा हमारे देश में हो रही है। वैसे मेरा अपने देश की माताओं, बहनों, भाभियों सबको एक संदेश है कि अगर पतियों के लिए व्रत रखने के बजाय उनसे अगर वो मीठा बोलें तो उनकी उम्र ज़्यादा बढ़ेगी। व्रत से तो उम्र बढ़ती ही है, लेकिन अगर तमाम सारी बातें हैं ब्रजेश जी, खैर आप तो जानते हैं।
हम्म नहीं, काफी तकलीफ है, इसके लिए मैं किसी दिन अलग से डिबेट रखूंगा।
नहीं, आज नेट भी बहुत फास्ट चल रहा है देश में, क्योंकि बहुत मोबाइल खाली है, उनके हाथों में मेहंदियां लगी हुई हैं, तो नेट फ्री है, चाहे जैसे चलाइए।
हम्म
तो आज बढ़िया मौसम है।
जी, कंक्लूड करेंगे।
वैसे नेताओं की तिजोरी तो देखिए बिहार में खूब भरी है, उनके लिए हर रोज होली, हर रोज दिवाली है।
हम्म हम्म
लेकिन बिहार की जो बदहाली है, उसकी सड़कों के जो गड्ढे हैं, वो जो प्रचार करने वाले लोग गए हैं वहां वो देख रहे हैं। देश की राजनीति में युवाओं ने बड़ा परिवर्तन लाया है। युवाओं का जो उपहास करते हैं उनको वक्त जवाब देगा। तेजस्वी यादव हो या राहुल गांधी हो या अखिलेश यादव हो, हर समय में आने वाली नई पीढ़ी को कमान दी गई है और जनता ने दिया है। तो कोई आदमी सिर्फ किसी की उम्र की वजह से उसको बड़ी जिम्मेदारी ना दे, ये कोई समझदारी की बात नहीं है। लेकिन चलिए चार लाइन कहूंगा।
जी,
बड़ा एक सवाल चल रहा था कि बिहार में का बा, बड़ी बड़े इस पे किस्से आए, कहानियां आई।
हम्म
तो सुनिएगा, बिहार में का बा और जनता कैसे वोट देगी, क्योंकि टमाटर और प्याज तो पड़ ही रहा है इनके ऊपर कि ना फैक्ट्री, ना सड़क, ना ऊंचा मकान बा, और खाए खाती अन्न और पढ़े के अभाव बा, और राजनीति के बम्पर यहाँ उखाड़ पछाड़ बा, और पूरा पर घूम ले पूरा देश में I S के यहाँ पूरा भरमार बा, और बिहार में आत है बाढ़ बा और कमाए के शहर जात है लाचार बा, और उस शहर में दिहाड़ी मजदूर बा और मजदूरी कहलावे बिहारी बा। नून रोटी भात खाइल बा और पैदल भूखा पेट चलत बा और जान ओके रोडवा पे जाइत बा, पर वोट देले वक्त सब भूल बा।
क्या बात,
बहुत बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, बहुत
बहुत बहुत बहुत।
बहुत बढ़िया।
बहुत धन्यवाद आपका।